इंडिया वो फिलाल पीछे चल रहे हैं अब एसे में हर किसी के मन में ये सवाल आ रहा है कि जब जेल में बैठे हुए इमरान खान तो आखिर ये नेता जीत कैसे जा रही है क्या इमरान खान के पॉपिलारिटी success और जीत से ज़ये हैSTR अब आप इसके पीछे के strategy समझे अच्छी जब सेना की तरफ से कूछ इस तरीके से शडीयंत्र रचा गया कि एलेक्षन कमीशनने इम्रान खान की जो पाटी हैई उसका जो चुनावचिन था यानिकि बैट उसे पूरी तरीके से रद कर दिया इतुना ही नहीं Election Commission की तरफ से इमरान खान की जितनी रैलिया होनी थी चुनावी रैलिया उन सबी को भी रद कर दिया गया साफ तोर पर कागया कि आप कोई भी रैली नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी तक का आकड़ा ये बताता है कि इमरान खान को 34 साल की सजा जो है वो हो चुकी है अब आप ये समझे रैलिया रद कर दी गई चुनाव चिन जो है वो पूरी तरीके से रद कर दिया गया कोई भी जो रैली है उनकी तरह से नहीं की जा रहे थी कोई मीटिंग्स जो है वो नहीं की जा रही थी लेकिन इन सब के बीच में आज जब चुनावी नतीजे सामने आए तो हर कोई हरान रह गया कि भाई ऐसा क्या हो गया कि इमरान खान जो है वो चानक से जीतने लग गए लोगों के दिलों में राज करने लग गए लेकिन आप ये भी समझे कि ये जो चुनावी नतीजे सामने आ रही है ये सर्फ इमरा से की जारती वो चाहते थे कि नवाज शरीफ जो है वो चुनावी मैदान में उत्रे और जीते और इसी लिए पिछले दुनों हमने देखा भी कि आकर सेना की तरफ से किस तरीके से इम्रान खान को लेकर लगाता टार्गेट जो है वो किया जारता तमाम चीज़ें की गई लेक इम्रान खान के तरफ से अपनाए गई वो ये थी कि जो इम्रान खान के जो नेता हैं वो उतर गए निर्दलियों उमीद्वार के तौर पर और अब जब वो निर्दलियों उमीद्वार के तौर पर उतरे तो सबसे बड़ी बात क्या थी वो थी अपनी आवाज जंता तक प वक्त जब पहली वर्चुल रैली जो है इमरान खान के तरह से की कि उसमें वो नजर भी नहीं आते थे सिर्फ उनका भाशन चलता था और भाशन में सर्फ उनकी फोटो नजर आती थे और पीछे बैंग्राउंड में जो है वहाँ पर उनकी आवाज जो है वो साफ तोर पर सु कर रहे हैं और इसी का नतीजा है कि जब आप चुनावी नतीजे सामने आए तो अब इन सब का लबो लुबाब यह हुआ कि चुनावी नतीजे जित्ते में इम्रान खान नजर आ रहे हैं लेकिन खेर कहा तो यह भी जा रहा है कि अब निर्दलिया उम्मीद्वार जो है दोनों ही पार्टियों को सपोर्ट करने के लिए बंदू की नोग पर पाकिस्तानी से न कह सकती है और अब ऐसे में वह भी कुछ नहीं कर पाएंगे अगर बंदू की नोग पर यह सब किया जाता है लेकिन आप इन सब का निसकर्ष यह समझे कि अब जब चुनावी नतीजे सामने आए तो एक बात तो साफ हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की जनता पाकिस्तान की सेना के खिलाफ खुल कर अब मोर्चा खुल चुकी है पाकिस्तान की जब पाकिस्तान की जनता है